जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Vijaypath Education की इस ऑनलाइन क्लास में। आज Reasoning का फर्स्ट चैप्टर कवर करेंगे, ANALOGY से रिलेटेड हमारी ये क्लास रहेगी। बेसिकली हिमाचल पुलिस एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास हमारी ये प्रैक्टिस की रहने वाली है। सो फर्स्ट क्लास Reasoning की रहने वाली है, ANALOGY हमारा फर्स्ट चैप्टर रहेगा, उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज हम डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे शब्द से ठीक उसी तरह संबंधित है जिस प्रकार दूसरा शब्द पहले से संबंधित है। तो आपको रिलेशन बताना है, ANALOGY का मतलब ही क्या है, रिलेशन बताना होता है। तो यहाँ पे त्वचा को बाल के साथ रिलेट करना है, वैसे ही भूमि को आपने किसी अलग चीज से रिलेट करना है चार ऑप्शंस में से। देखिए, त्वचा यानी कि स्किन, स्किन के ऊपर क्या उगते हैं, बाल उगते हैं। तो भूमि के ऊपर क्या चीज उगती है, तो घास उगती है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाएं, अपने अपने आंसर हमारे साथ यहाँ पे शेयर कीजिए, क्या आपके राइट आंसर रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस पद का चयन कीजिए जो तीसरे पद से ठीक उसी तरह संबंधित है जैसे पहला और दूसरा आपस में है। तो आपको फिर से उसी तरीके के क्वेश्चन आज देखने को मिलेंगे। आपको सभी के सभी क्वेश्चन में आपको रिलेशन बताना है, क्योंकि ANALOGY आपकी बेसिकली डिपेंड करती है इन्हीं चीजों के ऊपर। तो यहाँ पे देखिए, सुई और टांका, तो सुई का काम क्या है, टांका लगाना। तो वैसे ही चाकू, चाकू किस चीज के लिए उपयोग किया जाता है, चाकू जो है वो काटने के लिए उपयोग किया जाता है, कट करने के लिए, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट्रोल का हिंट आपको दिया गया है गाड़ी, और बिजली का हिंट आपको बताना है क्या होगा, आ, माल, बल्ब, अंधेरा या फिर कक्ष। कक्ष यानी कि कमरा। तो पेट्रोल और गाड़ी, तो गाड़ी कैसे चलती है, पेट्रोल से चलती है, कुछ उस तरीके से आप बता सकते हैं। तो कौन सी चीज जो है, जैसे देखिए उल्टा आप कर सकते हैं, पेट्रोल आप गाड़ी में डलवाते हैं तो बिजली से कौन सी चीज चलती है, पेट्रोल से गाड़ी चलती है, बिजली से क्या जलता है, बल्ब जलता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, हरा को रंग बोला गया है तो सेब को क्या बोला जाएगा। देखिए यहाँ पे हरे को रंग बोला गया है, यानी कि हरा जो है वो एक किस कैटेगरी का है, कलर्स की कैटेगरी का है, जिसमें हरा, लाल, नीला, संतरी ऐसे रंग आ सकते हैं। तो हरा जो है वो एक कलर की कैटेगरी का है। वैसे ही सेब, सेब जो है वो किस कैटेगरी का है, यहाँ पे उसका रंग नहीं पूछा गया, आपने गलती से भी लाल नहीं करना है, कैटेगरी की बात की गई है, ये जो हरे नीले संतरी ये सारे के सारे क्या है, कलर्स हैं। तो वैसे ही सेब, संतरा, किन्नू, अंगूर ये क्या है, सारे फल हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। इसकी कैटेगरी की बात की गई है, ये चीज आप ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य का बताया गया है प्रयास, तो आपको बताना है कि सोना को क्या कहा जाएगा। सोना, तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन जो है वो उठना, आराम, मुक्ति और समीप, कुछ इस तरीके से बताए गए हैं। तो ये सोना है, सोना यानी कि स्लीप करना, सोना यानी कि गोल्ड वाला नहीं है ये। तो कार्य का प्रयास बताया गया है, यानी कि जिस प्रकार हम कार्य करते हैं तो कार्य से, कार्य कब होता है, जब हम बार बार क्या करते हैं, प्रयास करते हैं, उससे रिलेट कर रहा है ये, है ना। तो वैसे ही जो सोना है, यानी कि हम सोते हैं तो सोते, सोने का मतलब क्या है, उसका डायरेक्ट रिलेशन है आराम करने से, रेस्ट करने से। रेस्ट करने का मतलब है सोना। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, गेंद को कहा गया फेंकना, तो कौन सा ऑप्शन आपका सही है? आपको यहाँ पे जोड़ी बतानी है। हिंट आपको पहले में दिया गया है, गेंद का मतलब फेंकना। तो अगर आप गेंद को क्या करेंगे, फेंक देंगे, तो वैसे ही रिलेशन आपको बताना है। फुटबॉल यहाँ पे राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर डी, फुटबॉल को किक करना, ये एक रिलेशन जो है वो बन रहा है। गेंद को फेंका जाता है, गेंद और बल्ले का तो रिलेशन बन नहीं रहा है, गेंद को फेंका जाता है, वैसे ही फुटबॉल को क्या किया जाता है, किक किया जाता है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवंथ है, कवि का संबंध कविता से दिया गया है, तो आपको बताना है मोची का संबंध किससे होगा। कवि का संबंध कविता से है, कवि क्या करता है, कविता लिखता है, तो मोची क्या करता है, जूते जो है वो सिलता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से आंसर दीजिए, साइंस से रिलेटेड जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। लोहे को एफ ई कहा गया है, यानी कि ये इसका प्रतीक बताया गया है जो कि पीरियोडिक टेबल में बनाए जाते हैं, यानी कि उसके सिंबल बताए गए हैं। तो आपको बताना है चांदी का सिंबल क्या होगा, तो चांदी को एजी से डिनोट किया जाता है, इसलिए ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, आपको बताना है मोनार्क का रिलेशन किस तरीके से बनाया जाएगा यदि एनाकोंडा का संबंध जो है वो कोबरा से बताया गया है। देखिए मोनार्क की बात की गई है यहाँ पे, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो यहाँ पे कमेंट कीजिए, क्या इसका राइट आंसर आपके अकॉर्डिंग रहना चाहिए। जल्दबाजी में अपना क्वेश्चन आप गलत ना करें, क्योंकि टफ से टफ क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जाएगा और इजी से इजी प्रश्न भी आपके ही एग्जाम में पूछा जाएगा। सो हिमाचल पुलिस के लिए काफी अच्छी सीरीज जो है वो Vijaypath Education के द्वारा चलाई गई है। तो डेली आप शाम सात बजे और आठ बजे हमारे साथ जुड़ें, अपनी प्रैक्टिस लगाएं, क्या-क्या आपके आंसर बिल्कुल सही रहते हैं। देखिए एनाकोंडा का संबंध किससे है? कोबरा से है, यानी कि दोनों की दोनों चीजें जो हैं वो आपके सांपों से संबंधित बताई गई हैं। तो मोनार्क का संबंध जो है वो किससे होगा? क्वीन से होगा। मोनार्क का संबंध किससे होगा? क्वीन से होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है जी, जैसे कोबरा और एनाकोंडा जो है दोनों के हैं सांप हैं, वैसे ही मोनार्क और क्वीन जो है ये दोनों एक ही प्रजाति में आते हैं। वैसे अगला प्रश्न आप देखिए, छाया को प्रकाश कहा गया है, तो आपको बताना है परावर्तन को क्या कहा जाएगा। छाया को प्रकाश कहा गया है तो परावर्तन को क्या कहा जाएगा, यानी कि रिफ्लेक्शन को हम क्या कहेंगे। तो छाया का प्रकाश और परावर्तन का आएगा जल, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि छाया कब होती है? प्रकाश में ही होती है। हमारी जो परछाई है यानी कि जो छाया है वो कब दिखती है हमें? रोशनी में ही तो दिखती है, है ना, रोशनी में ही दिखती है। अगर अंधेरे में अपनी परछाई ढूंढे तो वो तो नहीं दिखेगी, लेकिन अगर एक बल्ब को जला दिया जाए तो आपको अपनी परछाई जो है वो दिखेगी। तो वैसे ही छाया का संबंध प्रकाश से है, तो परावर्तन कहाँ पे दिखता है? छाया प्रकाश में दिखाई देती है, तो परावर्तन रिफ्लेक्शन जो है वो कहाँ पे होता है? जल में होता है। तो ये चीज आप ध्यान दीजिए, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, रसायन विज्ञान को कहा गया परमाणु, तो जीव विज्ञान को क्या कहा जाएगा? यानी कि रसायन विज्ञान यानी कि केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में हम परमाणु का अध्ययन करते हैं, परमाणु यानी कि एटम्स को स्टडी करते हैं। तो जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी जो है, बायो जो सब्जेक्ट है, उसमें किस चीज की स्टडी हम करते हैं ये आपको बताना है। तो बायोलॉजी जो है बेसिकली डिपेंड करती है ह्यूमन बॉडी के ऊपर, यानी कि सेल के ऊपर, कोशिका, ह्यूमन बॉडी की जितनी भी कोशिका, टिश्यू, सेल, ये सारी जो चीजें हैं इन चीजों के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। रिलेशन आपको बताना था इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट है, आपको रिलेशन बताना है, जैसे कि <clears throat> बैरक और शोल्डर में रिलेशन दिया गया है, वैसे ही आपको स्पाइडर का रिलेशन बताना है। आपका क्या इसका राइट आंसर रहेगा ये आप यहाँ पे बताइए। तो देखिए शोल्डर, शोल्डर का मतलब होता है Army पर्सन यानी कि सैनिक।
थोड़ा सा यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, मीनिंग के ऊपर भी आपको पता होना चाहिए। सोल्जर का मतलब होता है सैनिक और बैराक का मतलब क्या होता है? छावनी। छावनी यानी कि जो जहां पर कौन रहता है, Army वाले जो हैं वो रहते हैं। जैसे कि अगर मैं Palampur की बात करूं तो अली लाल है, योल कैंट है, तो ये जो है इनको क्या कहा जाएगा, एक छावनी कहा जाएगा, यानी कि जहां पे सैनिक रहते हैं उनका जो स्थान है। तो वैसे ही स्पाइडर जो है वो कहाँ पे रहता है, यानी कि मकड़ी कहाँ पे रहती है, तो मकड़ी रहती है जाले में, और जाले को कहा जाता है इंग्लिश में वेब, डब्ल्यू ई बी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पृथ्वी का रिलेशन बताया गया है नीले से, तो मंगल ग्रह को क्या कहा जाएगा? पृथ्वी हमारी कैसी दिखती है? नीली दिखती है, तो मंगल ग्रह कैसा दिखता है? कैसा दिखता है बताइए, कैसा दिखता है? मंगल ग्रह दिखता है लाल। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट आंसर है हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। रंगमंच को मनोरंजन कहा गया है, तो मंदिर का आंसर क्या होगा? रंगमंच, रंगमंच का मतलब है जहां पे लोगों को हंसाया जाता है, एक कलाकार एक दूसरे कलाकार से क्या करते हैं, बातचीत करते हैं, लोगों को मनोरंजित करते हैं, इंटरटेनमेंट करते हैं। रंगमंच जैसे कि रामलीला होती है या फिर महाभारत रचाई जाती है, तो लोगों को मनोरंजन भी करवाया जाता है। तो वैसे ही मंदिर का, मंदिर में क्या चीज होती है, तो मंदिर में जो है वो पूजा की जाती है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यहाँ पे हिंदी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन डाले गए हैं। देखिए रीजनिंग में हर किसी सब्जेक्ट के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। आपको इस क्वेश्चन में ध्यान देने वाली बात है, ये आपका प्रश्न हिंदी व्याकरण से जुड़ा हुआ है। आपको बताना है जैसे गवार का संबंध सभ्य से है, वैसे ही आपको यहाँ पे चार ऑप्शन में से सेम रिलेशन आपको बताना है। देखिए गवार का मतलब क्या होता है, हम बोलते हैं ना कई बार आ, हमारे घर वाले बोल देते हैं मजाक मजाक में, ठीक है, कि आ, या किसी को बोल देते हैं कि ये क्या गवार जैसा है। गवार का मतलब होता है कि जिसको कोई सेंस ना हो, बात करने की समझ ना हो, ठीक है, उसका बिहेवियर कुछ अच्छा ना हो, और उससे बिल्कुल अपोजिट, उससे बिल्कुल अपोजिट होता है सभ्य, कि क्या सभ्य व्यक्ति है, मतलब कि उसका बात करने का तरीका अच्छा है, बोलने का तरीका अच्छा है, बैठने का तरीका अच्छा है, हर किसी से अच्छे से बात करता है। तो वैसे ही यहाँ पे आपको बताना, बताना है कि कौन सा ऑप्शन आपका अपोजिट बनता है। जैसे कि गवार का अपोजिट होता है सभ्य, तो दो शब्द का अपोजिट आपको बताना ऑप्शन ए बी सी डी में। जैसे कि निर्दयी, निर्दयी जो है, जो निर्दयी है मतलब कि जो दान दून ना करता हो, किसी की सहायता ना करता हो, तो उसका अपोजिट तो वीर होगा नहीं। जैसे कि जंगली है जो जंगल में रहता है, तो जंगली का अपोजिट जानवर तो होगा नहीं, ठीक है। लेकिन अगर अंधेरे की बात करूं तो अंधेरे का ऑप्शन क्या, अंधेरे का अपोजिट क्या हो जाएगा? अंधेरे का अपोजिट हो जाएगा रोशनी। तो यहाँ पे विलोम शब्द की आ, बात जो है वो की गई थी, तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 है, आपको बताना है जिस तरीके से पर्वत और ऊंचाई का संबंध बताया गया है वैसे ही चार ऑप्शंस में से किसका संबंध मैच करता है। पर्वत यानी कि पहाड़, पहाड़ कैसे होते हैं? ऊंचे होते हैं, तो वैसे ही कौन सा ऑप्शन आपका रहेगा? नदी, नदी जो है वो गहरी होती है तो पानी तो होगा नहीं। अब गुफा जो है वो गहरी होती है, तो हाँ ये हो सकता है ऑप्शन बी हमारा। बाकी हम देख सकते हैं घाटी जो है वो आ, सुंदरता, हाँ घाटियां सुंदर होती हैं लेकिन उसकी एक कोई खास विशेषता नहीं है, ठीक है। घाटी की कोई खास विशेषता सुंदरता तो नहीं हो सकती, कुछ घाटियां सुंदर होती हैं। चांद जो है वो सुंदर के लिए दर्शाया जाता, तो परछाई बताई गई, ये भी हमारा सही नहीं होगा। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट हमारा जो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, गुफा का गहराई से संबंध बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसे मुस्कान के लिए हंसी बताया गया है तो आपको बताना है रोना के लिए क्या होगा। रोना, तो मुस्कान, मुस्कान का मतलब होता है हंसना, और दोनों सेम चीजें बताई गई हैं। हिंदी का क्वेश्चन है, पर्यायवाची के लिए ही, सॉरी यहाँ पे आपको तीन बताए गए हैं, मुस्कान, मुस्कान का हंसी और हंसी से रोना। हाँ, इनके लिए आपको एक विकल्प जो है वो सोचना है। हाँ, मुस्कान, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बताया गया मुस्कान, मुस्कान को बताया गया हंसी, यानी कि ये सेम चीजें लिखी गई हैं। इन दोनों में जो रिलेशन है वो क्या है, सेम है, ठीक है। और हंसी का उल्टा कर दिया रोना, यानी कि यहाँ पे इन दोनों का रिलेशन जो है वो क्या है, अपोजिट है। तो ऐसा कोई ऑप्शन जिसमें पहले दो में सेम चीज चले और उसके बाद एक अपोजिट हो जाए, तो यहाँ पे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, वो रहेगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए जब हम किसी चीज को छूते हैं, हम किसी चीज को छूते हैं तो छूने का मतलब उस चीज को हमने क्या किया, पकड़ पकड़ के रखा, ऐसा भी हम बोल सकते हैं। जैसे मैंने किसी चीज को टच किया यानी कि मैंने उसको पकड़ा था, और पकड़ने का अपोजिट क्या हो जाएगा, पकड़ने का अपोजिट हो जाएगा छोड़ देना। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो यहां से बिल्कुल सही मेल खाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्कूल से जुड़ा हुआ, यह आपको पता होना चाहिए। चौक का संबंध बताया गया है ब्लैक बोर्ड से, चौक का संबंध है ब्लैक बोर्ड से, तो आपको बताना है कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा।
चौक का संबंध है कहां से? ब्लैक बोर्ड से। तो चौक का उपयोग किया जाता है बोर्ड में। तो वैसे ही दरवाजा, हैंडल, स्याही, कागज, टाइप, पेंट और टेबल, कुर्सी। तो क्या इसका राइट आंसर रहेगा? तो देखिए जिस तरीके से चौक का उपयोग किया जाता है ब्लैक बोर्ड के ऊपर, वैसे ही स्याही का उपयोग किया जाता है कागज के ऊपर। तो स्याही का उपयोग हम करते हैं लिखने के लिए और चौक का उपयोग भी हम करते हैं लिखने के लिए। So option number B is the right answer of this question. अगला प्रश्न, जल्दी से इसका भी आंसर दीजिए। माता का रिलेशन बताया गया है बच्चे से, तो बादल का संबंध किससे होगा? देखिए माता और बच्चा रिलेशन थोड़ा सा ध्यान से आप ढूंढिएगा। माता का रिलेशन बताया गया है बच्चे से, यानी कि माता जो है वो एक बड़ी टर्म बताई गई है, एक बड़ी एक बड़ी टर्म बताई गई है और बच्चा जो है वो एक छोटा रूप बताया गया है। वैसे ही वैसे ही बादल बादल जो है वो बड़ा रूप है, तो बादल का छोटा रूप क्या होगा? देखिए बादल बादल का बादल में क्या होते हैं, बारिश आने की संभावना होती है, तो बादल का छोटा रूप क्या हो जाएगा? बारिश होगा। इसलिए ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न जल्दी से आंसर दीजिए। पक्षी का पंख बताया गया है, मछली का क्या होगा? पछली का, मछली का पंख, तो मछली का क्या होगा? ध्यान से आंसर दीजिएगा। बिल्कुल सही आंसर ये आपका आना चाहिए। गलती में गलती क्या आपने क्या की, सभी ने आंसर क्या दे दिया, ऑप्शन नंबर ए दे दिया। लेकिन जल्दबाजी जो है वो हमें सब कुछ सिखा देती है। अनुभव ही एक ऐसा मित्र है जो हमें सब कुछ सिखाता है। जल्दबाजी में गलफड़ा कर दिया, यानी कि क्वेश्चन आपने गलत कर दिया। पक्षी का पंख बताया गया है, पक्षी का पंख यानी कि पक्षी पंखों की वजह से उड़ते हैं, तो मछली किसकी वजह से तैरती है? तैरने की बात की गई है, ना कि सांस लेने की। तो मछली तैरती है मीन पंखों से, मीन पंखों से उसके जो साइड में जो जहां से वो तैरती है, जैसे कि अगर मैं एक मछली की आकृति बनाऊं इस तरीके से, तो ये जो ये जो चीज है, ये जो चीज है, ये जो चीज है, ये इसके होंगे मीन पंख। So option number B C जो है वो इसका क्या रहेगा, बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला प्रश्न देखिए, सख्त को बताया गया है पत्थर, तो नरम को क्या बताया जाएगा? सख्त पत्थर कैसा होता है? सख्त होता है। तो इनमें से कौन सी चीज नरम होती है? पंख, चमक, चांद या फिर बालू। बालू का मतलब होता है रेत, तो रेत, रेत जो है, हाँ देखिए सख्त का बताया गया है पत्थर, तो पत्थर कैसा होता है? सख्त होता है। तो बालू जो है, बालू यानी कि रेत, रेत कैसी होती है? नरम होती है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो है वो राइट आंसर रहेगा। बिल्कुल अगला प्रश्न दीजिए आंसर। पुस्तक का संबंध लेखक से है तो फर्नीचर का संबंध किससे होगा? फर्नीचर का संबंध किससे होगा? फर्नीचर क्या होता है? जो लकड़ी से चीजें होती हैं। पुस्तक को कौन लिखता है? लेखक लिखता है। तो फर्नीचर को कौन बनाता है? कारपेंटर बनाता है, यानी कि बढ़ई जिसको कहते हैं, लकड़ियों का काम जो करता है carpenter. Option D right answer रहेगा। अगला प्रश्न, सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प को चुनकर आपको पूरा करना है। चावल को कार्बोहाइड्रेट बताया गया, अंकुरित को क्या बताया जाएगा? साइंस से रिलेटेड प्रश्न भी डाल दिया गया है Reasoning में। चावल में सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट होती है, तो अंकुरित चीजों में जैसे कि अंकुरित चना है, दाल है, अंकुरित का मतलब क्या होता है? जब चने को या किसी दाल को दो या तीन दिनों तक पानी में डुबो के रखते हैं और उसमें से क्या निकल आती है, उसकी एक अंकुरित सी चीज निकल आती है, यानी कि जिसको हम लुंग बोलते हैं, हमारी पहाड़ी लैंग्वेज में क्या बोलते हैं कि क्या निकल आई है, उन चनों में लुंग निकल के आई है, तो उनको कहा जाता है अंकुरित अनाज। तो अंकुरित अनाज में किस चीज की मात्रा सबसे अधिक? जल, प्रोटीन, ऊष्मा या फिर वसा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि दालों को ही अंकुरित किया जाता है ज्यादातर और दालों में सबसे ज्यादा पाई जाती है प्रोटीन। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। तो ANALOGY में आपके Hindi, English, math, science, GK सभी प्रकार के प्रश्न जो हैं वो पूछ लिए जाते हैं। अगला प्रश्न है, आपको एक जैसा संबंध बताने वाला ऑप्शन बताना है। न्यूनतम का बताया गया है अधिकतम। न्यूनतम का मतलब होता है कम और अधिकतम का मतलब होता है ज्यादा, यानी कि दोनों अपोजिट वर्ड बताए गए हैं, दोनों के दोनों कैसे हैं, अपोजिट वर्ड है। तो वैसे ही यहाँ पे अपोजिट वर्ड बताना है। जैसे कि अगर ऑप्शन बी को देखूं तो खुशी का अपोजिट होना चाहिए दुखी, पहले का अपोजिट होना चाहिए अंतिम, दुखी का अपोजिट होना चाहिए खुश। तो ऑप्शन अगर ए को मैं ध्यान से देखूं, सबसे खराब और सबसे खराब का उल्टा क्या होगा, सबसे अच्छा, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है वो अपोजिट है, ये बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न, भारत का रिलेशन बताया गया है बाघ से, तो अमेरिका का क्या है? देखिए जीके का प्रश्न डाल दिया गया आपसे, ये प्रश्न आपको आना चाहिए, ये प्रश्न आपको आना चाहिए। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, भारत को बाघ से दर्शाया है, तो अमेरिका को, अमेरिका को किस चीज से दर्शाएंगे? अमेरिका का जो राष्ट्रीय पशु है वो है Bald eagle. Option number B जो है वो राइट आंसर रहेगा। तो जीके से संबंधित प्रश्न भी आपके Reasoning में पूछे जाते हैं। एक और प्रश्न भारत की करेंसी से रिलेटेड जुड़ा हुआ, भारत को बताया गया रुपया, क्योंकि भारत की करेंसी कैसी है? भारत की करेंसी का नाम है रुपया। तो वैसे ही दक्षिण अफ्रीका की करेंसी कौन सी है? दक्षिण अफ्रीका की करेंसी है रैंड। ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न है, जल को समुद्र से दर्शाया गया तो बर्फ को किससे दर्शाया जाएगा? यानी कि जल सबसे ज्यादा कहाँ पे होता है? समुद्र में होता है, तो बर्फ सबसे ज्यादा कहाँ पे होगा? हिमनद में होगा। हिमनद यानी कि बर्फ के बड़े बड़े पहाड़। तो ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर रहेगा। अगला प्रश्न, गोरैया का संबंध दाना से है तो रेशम का कीड़ा, गोरैया का संबंध दाना से है तो रेशम का कीड़ा का संबंध आपको बताना है। देखिए गोरैया का मतलब होता है चिड़िया, चिड़िया क्या खाती है? दाना खाती है। तो वैसे ही रेशम का कीड़ा क्या खाता है, जो रिले, जो रिलेशन पहले बताना है वही सेम दूसरे में बताना है। देखिए गोरैया का संबंध यहाँ पे बताया गया है खाने से, कि गोरैया चिड़िया क्या खाती है? दाना खाती है। तो रेशम का कीड़ा क्या खाता है वो चीज आपको बतानी है। तो वो क्या खाता है? वो खाता है मलबरी। मलबरी का मतलब क्या होता है? जो शहतूत होता है, उसके जो पत्ते होते हैं उसको मलबरी का नाम कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। कई बार आप ध्यान दीजिएगा, कुछ बच्चों का रिएक्शन रहता है कि सर बाइलिंगुअल होता तो हम इसका आंसर जल्दी से दे देते, लेकिन स्टूडेंट्स कई बार यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं तो जो आपकी पेपर, जो आपका पेपर डालने वाली संस्था है वो भी कई बार यहाँ पे हमारे साथ जो है वो एक स्कैम कर देती है, हमारे साथ गेम कर देती है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए की अगर मैं बात करूं तो आपको इंग्लिश में ही लिख दिया जाएगा मैपल, मैपल, यहाँ पे लिख दिया जाएगा पाइन, ठीक है, यहाँ पे लिख दिया जाएगा सिल्क और यहाँ पे लिख दिया जाएगा मलबरी, ठीक है। तो कई बार एग्जामिनर जो है वो इस तरीके से भी हमारे साथ कुछ ऐसी गेम खेल देता है कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं। कई बार जैसे कि अगर मैं लिखूं यहाँ पे गोल्ड, ठीक है, गोल्ड लिखा मैंने, तो हिंदी में मतलब क्या होगा इसका? सोना होगा। तो जो बच्चे हिंदी में जानते होंगे उनके लिए पता है, जो इंग्लिश में जानते हैं उनके लिए पता है। लेकिन कई बार एग्जामिनर दोनों के दोनों ऑप्शन ऐसे लिखेगा जो ना तो हमें हिंदी में ज्यादा क्लियर होंगे ना तो हमें इंग्लिश में ज्यादा क्लियर होंगे। तो कई बार हम ये सोचते हैं कि अगर इसका ऑप्शन ट्रांसलेशन करके दिया होता तो हम कर सकते, लेकिन एग्जामिनर जो है वो पढ़ा लिखा है, तो एग्जामिनर कई बार ऐसे प्रश्न भी डाल देता है। तो यहाँ पे राइट आंसर रहेगा मलबरी, ऑप्शन नंबर सी। तो सॉरी यहाँ पे 28 है, 29 क्वेश्चन रहेगा ये, सॉरी यहाँ पे ये चीज जो है वो थोड़ी सी मिस्टेक है। नेक्स्ट देखिए, ताप का संबंध जो है वो शीतल से है, तो आपको बताना है आ, कौन सा संबंध जो है वो यहाँ पे मैच करता है। ताप, ताप का मतलब क्या होता है? टेम्परेचर, ठीक है जी, ताप का संबंध है टेम्परेचर से।
जस्ट अ सेकेंड, हाँ, ताप का संबंध है यानी कि शीतलता से। तो हाँ, ताप का मतलब होता है टेम्परेचर, जिसको ताप भी हम बोलते हैं, जैसे कि लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं ना कि आपको ताप तो नहीं है, ताप मतलब कि आपका शरीर गर्म तो नहीं है, आपको बुखार तो नहीं है, बुखार का मतलब हीट, गर्मी, और शीतलता का मतलब होता है ठंडक, यानी कि दो अपोजिट वर्ड बताए गए हैं। तो वैसे ही विशाल का, विशाल का मतलब पहले बड़ा होता तो बड़े का तो छोटा होना चाहिए था, लंबे का तो छोटा होना चाहिए था, पुरुष तो पुरुष का अपोजिट जो है वो महिला होना चाहिए था, तो पतला, पतला का मतलब है उल्टा आ गया मोटा, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको कार्य को जूल से बताया गया तो पावर का रिलेशन आपको बताना है। ये भी आपका साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है, जनरल साइंस का क्वेश्चन है। तो कार्य का संबंध जूल से है, कार्य के एसआई मात्रक होते हैं जूल, तो वैसे ही पावर, पावर का संबंध किससे है? पावर का संबंध है वोट से, पावर जो है वो वोट से संबंधित है, ये इसके एसआई यूनिट है। ओहम जो है आपके रेजिस्टेंस के यूनिट है, वोल्ट ये आपके पोटेंशियल डिफरेंस के यूनिट है जिसको विभवांतर कहते हैं, और शक्ति को ही इंग्लिश में कहा जाता है पावर। ठीक है जी, ये चीज आप ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है आज की इस क्लास का, संक्रांति का रिलेशन बताया गया है आंध्र प्रदेश से, तो वैसे ही बाकी आपको रिलेशन बताने हैं। बिल्कुल इजी सा प्रश्न है और ये आपका आ, काफी अच्छा प्रश्न जो है वो आ, यहाँ पे डाला गया है। ज्यादातर बच्चे जो हैं वो यहाँ पे ये चीज जो है वो गलत करेंगे। संक्रांति का संबंध जो है वो आपको बताया गया है आंध्र प्रदेश से, तो वैसे ही बाकी चीजें आपको बतानी है, आ, चयन करना है आपको। हाँ देखिए यहाँ पे ज्यादातर बच्चे क्या करेंगे, भांगड़ा को चूज कर सकते हैं, कथक को चूज कर सकते हैं। ठीक है जी, देखिए यहाँ पे क्या रिलेशन आपको बताना है, आपको रिलेशन थोड़ा सा ध्यान से सोचना है। देखिए संक्रांति कहाँ मनाई जाती है? आंध्र प्रदेश में मनाई जाती है, बिल्कुल सही। भांगड़ा कहाँ पे मनाया जाता है? पंजाब में मनाया जाता है, ये भी सही है। कथक उत्तर प्रदेश में मनाया जाता है, कथक कली केरल में मनाई जाती है, ओणम केरल में मनाते हैं, और क्रिसमस जो है वो क्रिश्चियंस मनाते हैं। ये तो चार ऑप्शन बिल्कुल ही सही है। इसका मतलब रिलेशन कुछ और आपको बताना है। संक्रांति जो है वो जैसे कि मकर संक्रांति होती है, ठीक है, मकर संक्रांति यानी कि जैसे लोहड़ी है, ठीक है, तो उसी चीज को, उसी चीज को, उस लोहड़ी को अलग राज्य में यानी कि केरल में ओणम के नाम से भी हम जानते हैं, इसलिए ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। ये चीज आप ध्यान दीजिएगा।
ये चीज आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। जैसे कि नव वर्ष है, ठीक है जी, तो नव वर्ष जो है वो हम कब मनाते हैं? हम मनाते हैं जब फर्स्ट जैन होता है। विद्यार्थियों का नव वर्ष कब होता है? एक अप्रैल से शुरू होता है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलता है। बैंकों में भी एक फाइनेंशियल ईयर जो है वो एक अप्रैल से एक मार्च तक चलता है, इकतीस मार्च तक चलता है। तो वैसे ही कुछ इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आंध्र प्रदेश में इसे मकर संक्रांति के नाम से जानते हैं और उसी मकर संक्रांति को केरल में ओणम के नाम से जानते हैं, इसलिए ऑप्शन ए जो है वो आपका राइट आंसर रहेगा। आप कमेंट कीजिएगा क्या आपको इस प्रकार की डेली क्लासेस आपके लिए हेल्पफुल रहेंगी। आ, हमारी अभी डेमो क्लासेस जो हैं वो ये चली हैं, बाकी हमारी क्लासेस ऐप के ऊपर जो है वो रेगुलर वे में हमारी कंटिन्यू वे में चली हुई है। अगर आपको यूट्यूब के ऊपर भी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको अगर क्लासेस चाहिए तो आप हमें कमेंट कीजिएगा और सुजेशन आप ज़रूर हमारे साथ शेयर कीजिएगा। बाकी आप हमारे इन सोशल मीडिया हैंडल्स के ऊपर ज़रूर आप जुड़ सकते हैं और वीडियो को आप शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक आप ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि वहीं से हमें मोटिवेशन मिलता है अगली वीडियो को बनाने के लिए। जल्दी ही मैं अगली क्लास के साथ आपसे जुड़ूंगा, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनी तैयारी को और अच्छा बेहतर बनाइए। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।